Hello everyone, welcome to my channel. आज मैं स्वेटर का बहुत ही सुंदर और बढ़िया डिज़ाइन लेके आई हूँ। ये बनाना बहुत ही इजी है और देखने में भी बहुत ही प्यारा है। ये लेडीज़, जेंट्स, किड्स सबकी स्वेटर में डाला जाने वाला पैटर्न है। अगर आप किसी और प्रोजेक्ट में डालना चाहते हैं तो उसमें भी डाल सकते हैं। अब मैं इसको बनाना स्टार्ट करती हूँ। मैंने पैटर्न के थोड़े से फंदे लगा रखे हैं और एक छोटा सा बेस भी बना रखा है। ये फ्रंट साइड है। पहला फंदा इसको स्किप कर लिया, आगे वाला फंदा इसको सीधा बुनना है। ये फर्स्ट रो सारी सीधी ही लगानी है। ये second row back side, second row भी पूरी सिलाई उल्टी ही लगानी है। ये दो सिलाई फर्स्ट और सेकंड सीधी और उल्टी लगनी है, लेकिन जो पैटर्न है वो तीसरी सिलाई में स्टार्ट होगा। अब तीसरी सिलाई स्टार्ट है तो इसमें पैटर्न पड़ने वाला है। पहला फंदा इसको स्किप कर लिया, धागा अपनी साइड को करके फंदे को बिना बुने ही ऐसे उतार लिया और धागा ऐसे फंदे के ऊपर से ऐसे घुमा के बैक साइड को कर लेना है और आगे वाला फंदा इसको बुन लेना है ऐसे। ये पैटर्न की फ्रंट साइड है। आगे धागा अपनी साइड को करके आगे वाला फंदा बिना बुने ही उतार लेना है और धागा ऐसे घुमा के बैक साइड को ले जाना है। फिर से धागा अपनी तरफ को करके आगे वाला फंदा बिना बुने उतार लिया, धागा बैक साइड को करके आगे वाला फंदा सीधा ही बुनना है। ये फ्रंट साइड है तो सीधा ही बुनना है। धागा अपनी साइड को करके फंदा बिना बुने उतार लिया, धागा बैक साइड को करके आगे वाला फंदा सीधा बुन लिया। लास्ट वाला फंदा इसको भी बुन लिया।
ये बैक साइड और ये फोर्थ रो, चौथी सिलाई है। तो बैक साइड में पहला फंदा इसको स्किप कर लिया, धागा बाहर की तरफ को करके पिछली सिलाई में, तीसरी सिलाई में हमने जिस फंदे को नहीं बनाया था उस फंदे को चौथी सिलाई में भी वैसे उतार लेना है। धागा अपनी तरफ को करके आगे वाला फंदा उल्टा है, इसको उल्टा ही बुन लेना है। ये फ्रंट साइड को सीधा फंदा था तो ये उल्टा है। अब फिर धागा बाहर की तरफ को करके आगे वाले फंदे को बिना बुने उतारना है, यानी इस फंदे को दो सिलाइयों में बिना बुने ही उतारना है, तीसरी और चौथी में। पहली और दूसरी सिलाई सिंपल लगी है, आगे का फंदा उल्टा, इसको उल्टा ही बुनना है। धागा बाहर की तरफ को करके आगे वाले फंदे को बिना बुने ही उतार लेना है। पूरी सिलाई में ऐसा ही बनता रहेगा। ये पैटर्न सिर्फ दो सिलाइयों वाला है, लेकिन बीच में दो सिलाई सिंपल लगती है, एक सीधी और एक उल्टी। ये फोर रो कंप्लीट हो गई है। इसमें जो फर्स्ट रो और सेकंड रो थी इसको सिंपल ही लगाया था और थर्ड रो और फोर्थ रो में पैटर्न पड़ा है। तो इसके बाद भी अब ये सिर्फ दो सिलाई वाला पैटर्न है, इसके ऊपर भी दो सिलाई टू रो सिंपल ही लगनी है, एक सीधी और एक उल्टी। फिर ऐसा ही पैटर्न पड़ेगा ऊपर, जैसे तीसरी और चौथी सिलाई में डाला मैंने। अगर आपको मेरा बनाया हुआ पैटर्न पसंद आ रहा है तो लाइक, शेयर और सब्सक्राइब ज़रूर कर दें। अगर आप मेरे चैनल पे नए नए हैं तो भी लाइक, शेयर और सब्सक्राइब ज़रूर कर दें। Thank you.